Hey guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग एक और स्मॉल केस का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है Rising Rural Demand. जी हाँ, तो गाइस इस स्मॉल केस को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप, आप लोगों ने अभी तक हमारे Telegram Channel को यहाँ पे ज्वाइन नहीं किया है, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो देखिए गाइस, अभी राइट now market जो है करेक्शन मोड में आने लग गया है और कोई भी अगर नए स्मॉल केस के अंदर एंटर करना चाहता है तो it is the good time. So guys, अगर हम लोग बात करें काफ़ी जो पॉपुलर स्मॉल केस होते हैं उसके अंदर, तो जो फ्री के स्मॉल केस है अब काफ़ी कम बचे, क्योंकि जो विंडमिल कैपिटल था उसने कई सारे यहाँ पे जो स्मॉल केस थे उसको यहाँ पे प्रीमियम बना दिया है। तो गाइस उसी में जो है अगर आप टॉप वाइज पॉपुलरिटी वाइज देखेंगे तो Rising Rural Demand का यहाँ पे नाम आता है, जो कि आपको फ्री का यहाँ पे आपको एक्सेस मिलता है। तो गाइस अगर इस स्मॉल केस के हम लोग कॉन्सेप्ट की बात करें तो जैसे इसके अंदर बताया गया है कि जो रूरल इंडिया है उसकी जो कंजम्पशन डिमांड है वो 1.5 टाइम्स ज़्यादा ग्रोइंग है as compare to urban areas. तो गाइस यहाँ पे उन सभी कंपनियों को शामिल किया गया है जो अपने सेक्टर की लीडिंग है और जो रूरल डिमांड को यहाँ पे मीट करती है। तो गाइस इस स्टॉक के अगर हम लोग यहाँ पे वेटेज भी आप देख सकते हैं आसानी के साथ में, क्योंकि फ्री का यहाँ पे स्मॉल केस है, तो यहाँ पे 20% जो है पूरा बिल्डिंग प्रोडक्ट्स को दिया गया है। तो बिल्डिंग प्रोडक्ट्स को बनाने के अंदर जो भी सेक्टर की लीडिंग है, जैसे अंबुजा सीमेंट हो गया, फिर प्रिंस पाइप हो गया, सुप्रीम इंडस्ट्रीज हो गया, मतलब जो भी ग्रोइंग कंपनीज है। उसके बाद में गाइस होम इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, सीड एंड फर्टिलाइजर्स हो गया, consumer finance, FMCG, tractors, tobacco, beverages, insurance, ये सारी कंपनियों को यहाँ पे ऐड किया गया है। अगर गाइस इसके यहाँ पे मैं रीबैलेंस की बात करूँ तो क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे रीबैलेंस होगा। 15 सितंबर को यहाँ पे रीबैलेंस लास्ट हुआ था, अभी जो नेक्स्ट है वो 15 दिसंबर को होने वाला है। सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे लार्ज कैप ज़्यादा रखा गया है, 42% यहाँ पे लार्ज कैप कंपनीज है, 31% यहाँ पे मिड कैप कंपनीज है और 26% स्मॉल कैप है। मतलब तीनों ही कैप्स का आपको यहाँ पे एक्सपोजर मिल जाता है। अगर गाइस इसके हम लोग रिटर्न्स की बात करें तो वैसे आप सीएजीआर देखेंगे 6 साल का तो आपको 17% मिलेगा। ये आपको ज्यादा इसलिए मिल रहा है क्योंकि कोविड की वजह से एक साल के अंदर ही काफी ज्यादा रिटर्न मिल गया था। तो गाइस अगर आप लाइव देखेंगे तो ये देखिए काफी पुराना यहाँ पे स्मॉल केस है, 2016 से यहाँ पे चला रहा है, 4 अप्रैल 2016 से। तो अगर उस टाइम पे किसी ने 100 रुपए लगाए होते तो अगर आप इक्विटी लार्ज कैप और मिड कैप या फिर राइजिंग रूरल डिमांड दोनों के बीच में कंपेयर करेंगे तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे डिफरेंस मिलेगा, रिटर्न्स जो है थोड़े से यहाँ पे आपको कम मिलने वाले हैं। तो देखिए 100 का यहाँ पे 235 बन चुका है, वहीं पे आपका इक्विटी लार्ज कैप में मिड कैप के अंदर 100 का यहाँ पे आपका 255 बन चुका है। लेकिन अगर आप वैसे देखेंगे एक साल के अंदर, तीन साल के अंदर, तो भी आपको हमेशा जो इक्विटी लार्ज कैप या मिड कैप का जो इंडेक्स है उससे हमेशा आपको कम रिटर्न्स मिलेगा। तो गाइस अगर इसको मैं कंपेयर करना चाहूँ किसी भी म्यूचुअल फंड के साथ में, तो यहाँ पे मैंने एक सुंदरम का रूरल एंड कंजम्पशन फंड यहाँ पे उठा लिया है, तो उसका भी यहाँ पे आप पांच साल का सीएजीआर देखेंगे तो 11.4 सेवन परसेंट का सी ए जी आर है, क्योंकि यहाँ पे एक साल का अगर आप देखेंगे तो चौवालीस परसेंट है। तो गाइस पिछले एक साल के अंदर यहाँ पे ज्यादा ग्रोथ आपको मिलने वाली है। तो सी ए जी आर से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिंपली रिसेंट के यहाँ पे पैटर्न्स देखने कि रिसेंट के अंदर क्या हुआ है। जैसे अगर आप यहाँ पे एक महीने का देखेंगे तो सौ का यहाँ पे एक सौ एक है equity large and mid cap के अंदर, वहीं पे Rising Rural Demand के अंदर नाइन्टी फाइव है, मतलब यहाँ पे कम हुआ है। साथ में गाइस अगर मैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। तो देखिए अगर वैसे हम लोग लॉन्ग टर्म, अ, प्रोस्पेक्टिव से देखें then definitely it is the good, but मुझे लगता है कि, अ, राइजिंग जो रूरल डिमांड है इसके अंदर अभी राइट now जो कंपनीज है इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। तो आपको यहाँ पे पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के यहाँ पे वेट करना चाहिए। उस टाइम पे आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी कंपनियां ये लोग ऐड ऑन करते हैं या फिर रिमूव करते हैं। तो उसके बाद में डेफिनेटली आप लोग इस जो है स्मॉल केस को यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.